दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सेकंड पेपर जो आपका vidhyalaya sanskriti prabandhan or sikshak है उसका यूनिट सेकंड दोस्तों इकाई नंबर दो जिसका नाम है शिक्षा संचालन व्यवस्था। दस नंबर का आपका ये यूनिट होने वाला है दोस्तों और इसके सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम देखेंगे जिनसे कि कम समय में आपका सारा यूनिट कवर हो जाए। इसमें दोस्तों मेन तो हम देखेंगे कि शिक्षा संचालन में क्या कौन कौन से अधिनियम होते हैं और जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण जो होता है डाइट वगैरह उनके बारे में जानेंगे और हम यहाँ पे जानेंगे जिला शिक्षा अधिकारी के अधिकार और कर्तव्यों के बारे में। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। पहला टॉपिक दोस्तों इसमें इंपॉर्टेंट बनेगा कि निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 यानी कि आरटीई 2009 क्या है। तो यहाँ हम लिखेंगे कि समय समय पर विभिन्न दार्शनिकों और विद्वानों ने शिक्षा का महत्ता को विविध तरीके से रेखांकित करने का प्रयास किया है। ऐतिहासिक क्रम में बढ़ते हुए एक अधिकार के रूप में शिक्षा की अवधारणा का विकास हुआ है, जिसकी परिणति हम भारतीय संदर्भ में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 के रूप में देख सकते हैं, जिसे 1 अप्रैल 2010 से the right of childrens to free and compulsory education act 2009 के नाम से लागू कर दिया गया है। आगे हम देखेंगे यहाँ पे कि आरटीई 2009 के प्रमुख प्रावधान क्या हैं। तो इसके अंतर्गत सात अध्याय और अड़तीस धाराओं का वर्णन है, जिसमें से महत्वपूर्ण हम यहाँ पे देखेंगे। तो महत्वपूर्ण में है पहला, भारत के 6 से 14 वर्ष की आयु के बीच आने वाले सभी बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा दी जाएगी। नंबर दो पर है प्राथमिक शिक्षा यानी कि एक से आठ तक खत्म होने के से पहले किसी भी बच्चे को न तो रोका जाएगा न ही निकाला जाएगा तथा बोर्ड परीक्षा पास करने की ज़रूरत भी नहीं होगी। यानी कि एक पहली कक्षा से लेकर के आठवीं तक आप बच्चे को फेल भी नहीं कर सकते। नंबर थ्री पर है ऐसा बच्चा बच्ची जिसकी उम्र छः साल से ऊपर है जो किसी स्कूल में दाखिला नहीं है अथवा है भी तो अपनी प्राथमिक शिक्षा पूरी नहीं कर पाया है तो उसे उसकी उम्र के लायक उचित कक्षा में प्रवेश दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों मान लीजिए कि दस साल का बच्चा है और उसने अभी तक स्कूल में एडमिशन नहीं लिया है ना, अब उसको स्कूल में एडमिशन लेना है तो हम उसे फर्स्ट क्लास में नहीं बैठा करके उसकी उम्र के हिसाब से फोर्थ में या फाइव में बैठाएंगे। नंबर चार पर है दोस्तों प्रत्येक बालक बालिका का प्रवेश, उपस्थिति व प्रारंभिक शिक्षा पूरी करना सुनिश्चित किया जाएगा। नंबर पाँच पर है किसी भी बालक बालिका को शारीरिक या मानसिक रूप से प्रताड़ित नहीं किया जाएगा। यानी कि आप दोस्तों पिटाई नहीं कर सकते। पहले तो क्या होता था दोस्तों हमारे टाइम में कि काम नहीं करने पर पिटाई कर देते थे, कुछ याद नहीं करने पर सर पिटाई कर देते थे। बट दोस्तों अब आप बच्चों को पीट नहीं सकते हैं, ना ही उन्हें डांट सकते हैं, शारीरिक और मानसिक रूप से प्रताड़ित नहीं कर सकते।
अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है दोस्तों N C F T E. इसका दोस्तों पूरा नाम है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा शिक्षक शिक्षा, 2009 में है। तो पहला इसका टॉपिक है, पॉइंट देखेंगे यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इसके। शिक्षक शिक्षा के कार्यक्रम शिक्षकों में भावनात्मक और सामाजिक संवेदनाएं विकसित करें। नंबर दो पर है शिक्षक शिक्षा की शिक्षकों के पाठ्यचर्या एवं पाठ्यपुस्तकों तक का समालोचनात्मक विश्लेषण करने की क्षमता प्रदान करनी चाहिए, न कि उन्हें जैसा दिया गया है उन उसे बिना बहस के स्वीकार कर लेना चाहिए। नंबर तीन पर है इस बात की आवश्यकता है कि शिक्षक बालकों की चिंता करे, उसके साथ रहने के आनंद अनुभव करें, ज्ञान की तलाश करने, समाज के प्रति अपना दायित्व अनुभव करने तथा अच्छे समाज का निर्माण हेतु प्रयासरत रहे, बालकों की समस्याओं के प्रति संवेदनशील बने। आगे है कि अतः राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा शिक्षक शिक्षा 2009 के द्वारा विद्यालय की संरचना एवं संचालन के संदर्भ में महत्वपूर्ण पक्ष है। वर्तमान शिक्षक शिक्षा पाठ्यचर्या का इसी विद्या विद्यालय स्तर पर क्रियान्वित व्यावसायिक तैयारी के लिए शिक्षक शिक्षा शिक्षण के लिए आवश्यक है। इसके इससे विद्यालय के वास्तविक वातावरण से जुड़ाव कर विद्यालय के शिक्षण अधिगम को प्रभावी बना सकते हैं। यानी कि दोस्तों शिक्षकों के लिए भी अलग से शिक्षा यानी कि इंटर्नशिप दी जाती है प्रशिक्षकों को, तो उसके बारे में यहाँ पे बात करी गई है। आगे हम देखेंगे मानव संसाधन विकास मंत्रालय एम एच आर डी क्या है। तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय का सृजन भारत सरकार नियम 1961 यानी कि व्यवसाय का आवंटन नियम 1961 के एक सौ चौहत्तरवें संशोधन के माध्यम से 26 सितंबर उन्नीस सौ पिचासी को किया गया था, जो दो विभागों के माध्यम से कार्य करता है। नंबर पहले पे है स्कूल शिक्षा का साक्षरता विभाग और नंबर दो पर है उच्चतर शिक्षा विभाग। स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग देश में स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता के विकास के लिए उत्तरदायी है, जिसका लक्ष्य शिक्षा के सार्वभौमिकरण एवं युवाओं में बेहतर नागरिक तैयार करना है। इसके लिए नियमित रूप से विभिन्न नई योजनाएं प्रारंभ की जाती हैं। अगला टॉपिक है इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद यानी कि एन सी ई आर टी क्या है। तो यहाँ हम देखेंगे राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद नई दिल्ली एक स्वायत्त संगठन है जिसे 9 सितंबर 1961 में स्कूली शिक्षा तथा शिक्षण प्रशिक्षण के में गुणात्मक सुधार लाने के लिए स्थापित किया गया था। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। यह परिषद मानव संसाधन विकास मंत्रालय को स्कूल शिक्षा संबंधी नीति निर्धारण एवं उसके क्रियान्वयन में परामर्श देती है। इस संस्था की आर्थिक व्यवस्था का दायित्व केंद्रीय सरकार का है।
मुख्य कार्य क्या क्या है इसके? एनसीईआरटी के मुख्य कार्य पहला है विद्यालय शिक्षा से संबंधित सर्वेक्षण, शोध प्रयोग, पायलट प्रोजेक्ट, उच्च स्तरीय प्रशिक्षण तथा विस्तार सेवाओं को विकसित कर संगठित करना। नंबर दो पर है मानव संसाधन विकास मंत्रालय की शिक्षा नीतियों एवं योजनाओं को बनाने में सहायता करना। नंबर तीन पर है केंद्रीय मंत्रालय का राज्य सरकार तथा विश्वविद्यालयों के मध्य निरंतर संबंध बनाए रखना। अगला टॉपिक दोस्तों इंपॉर्टेंट टॉपिक हम देखेंगे कि राज्य की शिक्षा व्यवस्था यानी कि SIERT क्या है। तो राज्य, राजस्थान राज्य में विद्यालयी शिक्षा के गुणात्मक समुन्नयन के लिए राज्य सरकार द्वारा संगठित मेहरोत्रा समिति की अनुसंधान पूर्वक अनुशंसा पूर्वक पूर्व में कार्यरत विभिन्न अभिकरणों को समन्वित कर 11 नवंबर 1978 को उदयपुर में राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना की गई। यह संस्थान निदेशालय प्रारंभिक शिक्षा बीकानेर के प्रशासनिक नियंत्रण में कार्य कर रहा है। संस्थान में ऑडिटोरियम, बृहत पुस्तकालय, वीडियो लैब, कंप्यूटर लैब, कला संदर्भ कक्ष संबंधी, विज्ञान संबंधी समस्त प्रयोगशालाएं, छात्रावास एवं कार्यालय आदि की सुविधा उपलब्ध है। और इसके मुख्य कार्य क्या क्या हैं? पहला कार्य है शिक्षा के क्षेत्र में कार्यरत विभिन्न स्तर के अधिकारियों एवं कर्मचारियों के लिए अभिनव कार्यक्रम आयोजित कर नवीनतम नवाचारों से अवगत कराना। नंबर दो पर है राज्य की विद्यालयी शिक्षा के गुणात्मक उन्नयन हेतु नीतियां एवं कार्यक्रमों का निर्धारण करना। नंबर तीन पर है शिक्षकों एवं विद्यार्थियों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण, खोज प्रवृत्ति, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा की भावना विकसित करना तथा उन्हें प्रोत्साहित करने हेतु विज्ञान सेमिनार, विज्ञान एवं जनसंख्या प्रदर्शनी, जीवन कौशल विकास मेला, विज्ञान शिक्षण आदि प्रतियोगिताएं आयोजित करना। नंबर चार पर है प्रारंभिक स्तर पर BSTC शिक्षाक्रम निर्माण, पाठ्यपुस्तक लेखन, पूरक साहित्य निर्माण करना तथा श्रव्य दृश्य सामग्री का निर्माण करना। नंबर पाँच पर है राज्य में निदेश सेवाओं के लिए वातावरण तैयार करना तथा कैरियर डे जैसे कार्यक्रमों का संचालन करना। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों शिक्षा के उन्नयन हेतु राज्य सरकार द्वारा क्या क्या प्रयास किए जा रहे हैं। तो पहला है शिक्षा तथा नारी समानता। महिला निरक्षरता की अधिक दर, उच्च शिक्षा में लड़कियों का कम प्रतिनिधित्व तथा महिला अध्यापक कम अनुपात में होने जैसी समस्याओं को दूर करने के हेतु समय समय पर प्रस्ताव पारित किए गए हैं। सभी के लिए समान शिक्षा हेतु निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिनियम भी लागू किया गया है। लड़कियों के लिए शिक्षा हेतु सरकार द्वारा समय समय पर कई योजनाएं भी पारित करती है सरकार।
पहला है यहाँ पे निःशुल्क साइकिल वितरण योजना, नंबर दो पर है स्कूटी वितरण योजना, नंबर तीन पर है गार्गी पुरस्कार, नंबर चार पर है छात्रवृत्ति योजना, नंबर पाँच पर है आपनी बेटी योजना। इसमें दोस्तों ट्रस्ट होता है आपनी बेटी योजना में। ट्रस्ट में दोस्तों वंचित जो बालक बालिकाएं होती हैं, बेटियां जिनके पारिवारिक जो है परिवार में कोई नहीं होता, उनको वो ट्रस्ट वाले पैसे खर्च कर करके उनकी सहायता करते हैं। तो आपनी बेटी योजना में उनको फॉर्म फिल करके फिर एडमिशन लेना होता है। तो ये दोस्तों आपको अलग से प्रश्न भी आ सकता है कि लड़कियों को प्रोत्साहन देने के लिए कौन-कौन सी योजनाएं चलाई जा रही है, या किस प्रकार से जो शिक्षक विभाग है, शिक्षा विभाग है, वो किस प्रकार से लड़कियों की, बालिकाओं की सहायता के लिए प्रयासरत है। तो इसको थोड़ा आप अच्छे से देखें। आगे हम बात करेंगे नंबर दो पर है अनुसूचित जाति, जनजाति व शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की शिक्षा। अनुसूचित जाति व जनजातियों तथा अन्य पिछड़े वर्गों की साक्षरता दर बढ़ाने के लिए निम्न सिफारिशें की गई हैं। पहला है राजस्थान में क्रियान्वित योजनाओं की वर्तमान स्थिति की जांच की जाए। बी पर है ऐसी बस्तियों में विद्यालय खोले गए जहां अभी तक विद्यालय नहीं थे। नंबर तीन पर है अल्पसंख्यकों के द्वारा चलाए जा रहे शैक्षिक संस्थानों को मान्यता प्रदान करने के प्रस्ताव पारित किए गए हैं। नंबर तीन पर हम बात करेंगे वंचित वर्ग की शिक्षा। वंचित वर्ग यानी कि दोस्तों हम ले लेते हैं अपंग व्यक्तियों को, जिनको वंचित रखा जाता है शिक्षा से, या फिर बुद्धि से कमज़ोर या मानसिक स्थिति जिनकी खराब रहती है, उन बच्चों को अक्सर जो है शिक्षा से वंचित रखा जाता है। तो उनके लिए दोस्तों वंचित वर्ग की शिक्षा में भी सरकार का बड़ा योगदान है कि शारीरिक एवं मानसिक रूप से विकलांग बच्चों को शिक्षा देने के दौरान आने वाली समस्याओं तथा उनकी विशिष्ट विविध आवश्यकताओं पर विचार करने के लिए निम्नलिखित प्रयास किए गए हैं। पहला है विकलांग बच्चों के लिए शैक्षिक तंत्र लचीला बनाया गया है। ऐसे बच्चों के लिए विशेष विद्यालय तथा सामान्य विद्यालयों में विशेष कक्षाओं की व्यवस्था की गई है। नंबर दो पर है मानसिक रूप से मंद बच्चों के लिए विशेष प्रकार की पाठ्यचर्या विकसित की गई है। जैसे दोस्तों हम उदाहरण लें कि ज़्यादातर वैकेंसीज में क्या होता है, विकलांग या फिर वंचित जो होते हैं अलग विशेष व्यक्तिजन, तो उनके लिए अलग से सीटें रिजर्व होती है और उनको मार्क्स भी कम कट ऑफ जाती है उनकी। तो इस प्रकार से सरकार उनको काफ़ी सहायता दे रही है। अगले हम बात करने वाले हैं चौथा नंबर पे सार्वजनिक स्कूल प्रणाली। तो शिक्षा के क्षेत्र में समानता तथा सामाजिक न्याय लाने हेतु विभिन्न विविध कार्य किए गए हैं। पहला है यहाँ पे प्रारंभिक शिक्षा क्षेत्र के लिए पर्याप्त धन की व्यवस्था की गई है। नंबर दो पर है प्रारंभिक स्तर पर बालकों के प्रवेश के लिए चयन प्रक्रिया, ट्यूशन फीस आदि व्यवस्थाओं को समाप्त करने का कानून निर्माण का प्रस्ताव पारित किया गया है।
अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हम दोस्तों यहाँ पे देखने वाले हैं कि जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान यानी कि डाइट DIET द्वारा शिक्षा के लिए किए जाने वाले कार्य। डाइट कॉलेज दोस्तों अपनी BSTC BEd इनकी कॉलेज क्या होती है, डाइट कॉलेज है, तो उनके बारे में क्या क्या कार्य वहाँ पे किए जाते हैं तो उनकी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। ये प्रश्न दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे थोड़ा अच्छे से देखें। इसमें दोस्तों टोटल सात या आठ प्रभाग होते हैं, छोटे विभाग, तो उनके सबके अलग अलग कार्य होते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला हम देखेंगे यहाँ पे सेवा पूर्व शिक्षक शिक्षा प्रभाग। तो यहाँ पे इसका पहला कार्य है सेवा पूर्व शिक्षक शिक्षा द्विवर्षीय पाठ्यक्रम का NCTE के मापदंड के अनुरूप एवं राज्य सरकार के निर्देशानुसार आयोजन करना। नंबर दूसरे पे है जिले के विद्यालयों के लिए मनोवैज्ञानिक परामर्श एवं निर्देश सेवाएं उपलब्ध कराना। सी पर है डाइट के अन्य प्रभागों को संदर्भ सेवाएं प्रदान करना और डी पर है सेवा पूर्व शिक्षक शिक्षा के छात्राध्यापकों की मूल्यांकन व्यवस्था पंजीयक शिक्षण विभागीय परीक्षा के निर्देशानुसार करना। ई पर है क्षेत्रीय अंतःक्रिया एवं क्रियात्मक अनुसंधान करना। सेकंड नंबर पर है कार्यानुभव प्रभाग WE। तो इसमें है ए जिले के विद्यालयों एवं शिक्षा अधिकारों के कार्यानुभव प्रवृत्तियों के क्रियान्वयन में सहयोग करना। बी पर है सेवा पूर्व एवं सेवारत शिक्षकों हेतु कार्यानुभव के विभिन्न क्षेत्रों से संबंधित क्रियात्मक प्रशिक्षण प्रदान करना। नंबर सी पर है इसका कार्य प्रशिक्षण के दौरान समान सेवा संबंधी क्रियाएं एवं स्थानीय कार्यानुभव क्षेत्र का अवलोकन करना। नंबर तीन पर दोस्तों हम बात करने वाले हैं जिला संदर्भ इकाई प्रभाग की, DRU भी इसे कहा जाता है। तो इसके कार्य हम देखेंगे। ए पर है जिले में शिक्षा के सार्वजनिकरण से संबंधित योजनाओं का निर्माण कर उनकी क्रियान्विति करना। बी पर है महिला सशक्तिकरण, जनसंख्या शिक्षा, किशोरावस्था शिक्षा एवं निःशक्त जन्म एकीकृत शिक्षा योजना अंतर्गत जिला स्कूल एड्स शिक्षा कार्यक्रम संबंधी प्रशिक्षण की व्यवस्था करना। सी पर है आंगनबाड़ी कार्यकर्ता तथा प्रारंभिक शिक्षा शिक्षकों में समन्वय हेतु उनका संयुक्त प्रशिक्षण आयोजित करना एवं आंगनबाड़ी केंद्रों का अवलोकन कर संबल प्रदान करना। नंबर चार पर हम यहाँ देखने वाले हैं सेवारत कार्यक्रम क्षेत्रीय अंतःक्रिया नवाचार एवं समन्वय प्रभाग यानी कि IFIC। तो इसके कार्य हैं, पहला कार्य है डाइट का वार्षिक पंचांग तैयार करना। बी पर है शिक्षकों के व्यावसायिक उन्नयन हेतु पत्र वाचन एवं निबंध प्रतियोगिताओं का आयोजन करना। नंबर सी पर है क्षेत्रीय अंतःक्रिया क्रियात्मक अनुसंधान एवं सत्र पर्यंत सत्र पर्यंत प्रकाशन के लिए मॉडल ब्रांच के रूप में कार्य करना। डी पर है जिले की शैक्षिक समस्याओं के समाधान हेतु विभिन्न अधिकारों में समन्वय समिति की बैठक का आयोजन करना।
नंबर पाँच पर हम यहाँ पे देखेंगे पाठ्यक्रम सामग्री एवं मूल्यांकन प्रभाग यानी कि सी एम डी ई। इसका पहला कार्य है निदानात्मक प्रशिक्षण एवं उपचारात्मक शिक्षण कार्य योजना संबंधी प्रशिक्षण। बी पर है दक्षता आधारित शिक्षक अधिगम एवं मूल्यांकन में गुणात्मक सुधार हेतु सहपाठी समूह एवं स्व मूल्यांकन विद्या संबंधी प्रशिक्षण देना। सी पर है मूल्यांकन के विभिन्न उपकरण जैसे प्रश्न पत्र, प्रश्न बैंक आदि का निर्माण करना। नंबर छः पर हम बात करने वाले हैं शैक्षिक प्रौद्योगिकी प्रभाग यानी कि ईटी के बारे में। तो इसके कार्य हैं, पहला कार्य शिक्षण को प्रभावी बनाने हेतु अल्पव्ययी शिक्षण सहायक सामग्री एवं श्रव्य दृश्य सामग्री का निर्माण एवं उपयोग संबंधी प्रशिक्षण देना। बी पर है संप्रेषण को प्रभावी बनाने हेतु शैक्षिक प्रौद्योगिकी का शिक्षण में उपयोग संबंधी प्रशिक्षण देना। सातवें नंबर पर हम बात करने वाले हैं योजना एवं प्रबंधन विभाग की पी एंड एम। हाँ, पहला इसका कार्य है विभिन्न शैक्षिक समंक एकत्रित कर डाइट एवं जिला योजना निर्माण में सहयोग देना। नंबर बी है विभिन्न प्रकार के प्रशिक्षक जैसे प्रधानाध्यापक, विद्यालय संकुल, विद्यालय योजना आदि का आयोजन करना। सी पर है लेब एरिया का चयन कर शैक्षिक उन्नयन के प्रयास करना। डी पर है टीचर प्रोफाइल एवं अंतराल चक्र प्रपत्र संधारण करना। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक हम देखेंगे दोस्तों जिला शिक्षा अधिकारी के अधिकार एवं कर्तव्य क्या क्या हैं। तो इसमें पहला है सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम यहाँ पे देखेंगे कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्या क्या जिला शिक्षा अधिकारी के कार्य होते हैं। पहला कार्य है प्राथमिक, उच्च प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक। प्राथमिक होता है दोस्तों एक से पाँचवीं तक की स्कूल को प्राथमिक कहा जाता है। उच्च प्राथमिक की हम बात करें तो एक से आठवीं तक की स्कूल को उच्च प्राथमिक कहा जाता है और एक से दसवीं तक की स्कूल को क्या कहते हैं माध्यमिक, और बारहवीं तक स्कूल को उच्च माध्यमिक कहा जाता है। तो हम यहाँ देख रहे हैं प्राथमिक, उच्च प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के निरीक्षण के लिए सामान्यतः उत्तरदायी रहना। नंबर दो पर है अपने अधीन अतिरिक्त जिला शिक्षा अधिकारी, ब्लॉक प्रारंभिक शिक्षा अधिकारियों एवं अतिरिक्त ब्लॉक शिक्षा अधिकारियों के कार्यों पर नियंत्रण नियंत्रण रखना और निरीक्षण करना। नंबर तीन पर है अपने नियंत्रण के क्षेत्र में स्थापित संस्थानों के निरीक्षण में यदि आवश्यकता हो तो निदेशक की सहायता करना। नंबर चार पर है वर्ष में सत्तर दिवस और चालीस यात्री निरीक्षण हेतु यात्रा पर रहना। नंबर पाँच पर है अपने क्षेत्र में व्यक्तिगत एवं सार्वजनिक प्रबंधित दोनों संस्थाओं के कार्य का विवरण तैयार करना तथा उसे मंडल अधिकारी उप निदेशक को प्रस्तुत करना। नंबर छः पर है अधीनस्थ प्रशासनिक अधिकारियों की वर्ष में चार बैठकें आयोजित करवाना एवं त्रैमासिक कार्यों का मूल्यांकन करना।
अगला हम यहाँ दोस्तों इम्पोर्टेंट टॉपिक देखेंगे, सर्व शिक्षा अभियान की मुख्य गतिविधियाँ क्या होती हैं। तो ये एक प्रश्न दोस्तों आपके 2016 में आया हुआ है, तो उस वजह से दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस बार आने के पूरे चांसेस इस प्रश्न के बन रहे हैं। तो इसमें पहला टॉपिक हम देखेंगे शिक्षा की गुणवत्ता। तो शिक्षा की गुणवत्ता पर दोस्तों काफ़ी कार्य किए गए हैं। कक्षा एक से आठवीं तक के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण नवाचार एवं निम्न गतिविधियां आयोजित की जा रही है। पहला है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, दूसरा है वर्कबुक, तीसरा है कंप्यूटर आधारित शिक्षण, चौथा है विज्ञान गणित किट का निःशुल्क वितरण, पांचवा है क्वालिटी इंश्योरेंस प्रोग्राम। इनमें दोस्तों आप अच्छे से एक दो लाइनें लिख सकते हैं आराम से, इजी टॉपिक्स हैं। नंबर दो पर है शिक्षण प्रशिक्षण। बालक बालिकाओं का नवीनतम शिक्षण पद्धतियों में से अध्ययन कराने, उनके अधिगम स्तर में वृद्धि करने हेतु पाठ्यक्रम को सरल तरीके से पढ़ाने के लिए विद्यालय में कार्यरत समस्त शिक्षकों को प्रत्येक वर्ष प्रशिक्षण देना आवश्यक है, जिससे वे बच्चों को अच्छे से हैंडल कर पाएँ और उन्हें अच्छे से सिखा पाएँ और बच्चे उनके प्रति आकर्षित रहें। यानी कि दोस्तों कई कई बच्चों का क्या प्रश्न होती है कि शिक्षक उन्हें अच्छे से नहीं पढ़ाते हैं तो वे स्कूल जाना बंद कर देते हैं, तो उस वजह से उनको रोक स्कूल में रोके रखने के लिए या स्कूल की तरफ आकर्षित करने के लिए अच्छे जो प्रशिक्षण के लिए शिक्षकों को तैयार करना आवश्यक है कि शिक्षक अच्छा उन्हें पढ़ाएँ। तो शिक्षण प्रशिक्षण में यह कार्य आपको लिखना है। नंबर तीन पर हम बात करें शिक्षक अनुदान टीएमएम। तो बच्चों और शिक्षकों की सृजनशीलता को उभारने तथा शिक्षण को रोचक एवं प्रभावी बनाने की दृष्टि से शिक्षण अधिगम सामग्री हेतु पाँच सौ रुपये प्रति शिक्षक अनुदान का प्रावधान किया गया है। नंबर चार पर हम बात करें विद्यालय सुविधा अनुदान राशि। तो सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालयों की सामान्य शैक्षिक, सह शैक्षिक एवं भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति तथा पुराने उपकरण के प्रतिस्थापन हेतु प्रति प्राथमिक कक्षाओं वाले विद्यालय को पाँच हज़ार रुपये तथा उच्च माध्यमिक विद्यालयों वाले विद्यालय को सात हज़ार रुपये स्कूल ग्रांट दिए जाने का प्रावधान है। यदि विद्यालय कक्षा एक से आठ तक का है तो उसे पाँच हज़ार प्लस सात हज़ार बराबर बारह हज़ार रुपये दिए जाते हैं। अगला टॉपिक यहाँ पर है माइग्रेटिंग छात्रावास। घुमंतु अथवा मजदूर हेतु पलायन करने वाले समुदायों के बालक बालिकाओं के लिए बजट प्लान में प्रावधानुसार माइग्रेटी छात्रावास का संचालन किया जाता है। अगले नंबर पर है ब्रिज कोर्स। शिक्षा के अधिकार के अंतर्गत छः से चौदह वर्ष आयु के वर्ग के सभी वर्ष सभी सॉरी सभी बालक बालिकाओं को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाती है। जिन विद्यालयों में चालीस से या उससे अधिक शिक्षा से वंचित स्थानीय बालक बालिकाएं प्रवेश लेते हैं, उनके लिए गैर आवासीय ब्रिज कोर्स संचालित किए जा सकते हैं। गैर आवासीय ब्रिज कोर्स का संचालन के लिए तीन हज़ार रुपये प्रति वर्ष प्रति बालक बजट प्रावधान है।
अगला हम यहाँ देखेंगे सातवें नंबर पर है निर्माण कार्य। तो सर्व शिक्षा अभियान द्वारा विद्यालय में भवन के अतिरिक्त कक्षा कक्ष, प्रधानाध्यापक कक्ष, शौचालय, पेयजल सुविधा, विद्युत कनेक्शन, रैंप आदि के निर्माण हेतु प्रावधान दिया गया है। निर्माण कार्यों को समाहित कराए जाने का दायित्व विद्यालय प्रबंधन समिति का है। आठवें नंबर पर है computer aided learning programme CALP। तो कल्प कार्यक्रम के अंतर्गत प्रत्येक जिले हेतु पचास लाख रुपए का बजट का प्रावधान होता है, जिससे उच्च प्राथमिक विद्यालयों में जहां मॉडल स्कूल हो, बालिकाओं का नामांकन अधिक हो, विद्युत व्यवस्था उपलब्ध हो के आधार पर चयनित विद्यालयों में दो से तीन कंप्यूटर उपलब्ध करवाए जाते हैं। इन कंप्यूटर के माध्यम से कक्षा छः से आठ तक के बालक बालिकाओं को शिक्षण कराया जाता है। अगले नंबर पर है शोध कार्य। तो जिला शिक्षा जिला स्तरीय शोध अध्ययन प्रत्येक जिले में केवल एक जिला स्तरीय शोध डाइट के माध्यम से संचालित किया जाता है। तो बस दोस्तों यार यही थे इंपॉर्टेंट सारे टॉपिक्स जो इस यूनिट में बनने वाले हैं। इनसे आपके दस नंबर आराम से कवर हो जाएंगे। वीडियो को दोस्तों रिपीट पर देखते रहें और इनकी PDF के लिए दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप वहां से इसकी PDF आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और जल्द दोस्तों हम मिलेंगे सेकेंड यूनिट के साथ। तब तक दोस्तों आप वीडियोज़ को प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं, वहाँ से आप आसानी से सारे वीडियोज़ देख पाएंगे। दूसरा पेपर दोस्तों अपना चल रहा है, जल्दी से सारे पेपर्स में कवर करवाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जल्द से जल्द अपने सारे वीडियोज़ आ जाएँ। तब तक दोस्तों आपको चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करना है और अपने सभी BSTC फ्रेंड्स को जोड़ लेना है। जल्द मिलते हैं दोस्तों यूनिट थ्री के साथ।